Hello friends, welcome to YouTube channel Munni Das. तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Angel One में कैसे हम DDPI को एक्टिव कर सकते हैं। तो DDPI का फुल फॉर्म है demat debit and pledge instruction. तो आज हम DDPI को लाइव एक्टिव करके आपको दिखाने वाले हैं, लेकिन उसके पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि DDPI को एक्टिव करने से हम लोगों को क्या benifits मिल सकता है। तो मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए हैं कि अगर हम STOPLOSS Order लगाते हैं डिलीवरी ऑर्डर पे कोई शेयर को बाय करने के बाद, ठीक है, तो दोस्तों उसमें STOPLOSS Order कैंसिल हो जाता है नेक्स्ट डे। तो STOPLOSS को आप कैसे कंटिन्यू कर सकते हो। एंड दोस्तों जब भी आप डिलीवरी ऑर्डर पे कोई शेयर को बाय करते हो तो आपके होल्डिंग में आ जाता है। तो होल्डिंग वाला शेयर को जब भी आप सेल करने जाते हो तो दोस्तों आपके पास TPIN मांगा जाता है। तो इस TPIN से भी आप छुटकारा पा सकते हो, लेकिन इसके लिए आपको DDPI को एक्टिव करना पड़ेगा। तो चलिए एक एक प्रॉब्लम को पहले हम डिस्कस करते हैं, उसके बाद ही हम DDPI को कैसे एक्टिव करना है ये देखेंगे, ठीक है। तो मान लो कि आज अपने डिलीवरी ऑर्डर पे कोई शेयर को बाय किया, तो उसी बाय किया हुआ शेयर को आज ही आप सेल करते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। लेकिन उसी शेयर को जब भी आप, ठीक है, एक दिन दो दिन कितना भी टाइम है अब रखोगे, एक दिन रखने के बाद ही वो डिलीवरी ऑर्डर में जो शेयर को बाय किया वो आपके होल्डिंग में आ जाता है, राइट। तो होल्डिंग वाला शेयर पे जब भी आप STOPLOSS Order लगाने जाते हो तो दोस्तों क्या होता है, STOPLOSS Order तो आप लगा लेते हो, लेकिन मार्केट जब क्लोज होता है खुद ब खुद आपका STOPLOSS भी कैंसिल हो जाता है। नेक्स्ट डे आपको मार्केट ओपनिंग के टाइम फिर से आपको STOPLOSS Order लगाना पड़ता है। तो ये जो आपको daily daily STOPLOSS Order लगाना पड़ता है, तो दोस्तों इस प्रॉब्लम से भी आप निकल सकते हो, इसलिए आपको GTT order का यूज़ करना है, ठीक है। तो मैं आगे आपको बताने वाली हूँ। और दोस्तों डिलीवरी ऑर्डर पे कोई शेयर को जब भी आप बाय करते हो, ठीक है, तो आपके तो होल्डिंग में आ जाते हैं। तो होल्डिंग वाला शेयर को जब भी आप सेल करने जाते हो तो दोस्तों उसी टाइम आपके पास TPIN मांगा जाता है। अगर आपने TPIN को, ठीक है, पहले रीजनरेट नहीं किया तो आपको क्या करना पड़ेगा, TPIN को रीजनरेट करना पड़ेगा। उसके बाद आपके पास TPIN आएगा, TPIN को आपको एंटर करना है। उसके बाद आपके पास OTP आएगा, OTP को एंटर करना है। उसके बाद ही आप डिलीवरी ऑर्डर पे जो होल्डिंग वाला शेयर है उसी शेयर को आप सेल कर सकते हो। तो अगर आपको जानना है कि होल्डिंग वाला शेयर को कैसे सेल करना है, उसके बाद आप TPIN को कैसे रीजनरेट कर पाओगे, तो दोस्तों मैं इस वीडियो में डिटेल्स बताई हूँ, ठीक है। तो आप इस वीडियो को देख के भी सारे जानकारी ले सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों ये जो आपको TPIN देना पड़ता है, ठीक है, तो इससे भी आप छुटकारा पा सकते हो, तो इसलिए आपको DDPI को एक्टिव करना पड़ेगा। नेक्स्ट बात है GTT order. तो GTT order में बहुत अच्छी चीज़ है कि ये जो GTT order है इसमें एक साल तक वैलिड रहता है, ठीक है। तो GTT का फुल फॉर्म है good till trigger. GTT order में आप एक साथ टारगेट एंड STOPLOSS दोनों ही लगा सकते हो। तो जैसे कि आपको डेली Daily STOPLOSS लगाना नहीं पड़ेगा, इसलिए आपको GTT order का यूज़ करना पड़ेगा। तो इसमें अगर आप STOPLOSS Order लगाते हो तो इसका जो वैलिडिटी है, इसका वैलिडिटी एक साल तक रहता है। तो अगर आप टारगेट भी लगाते हो तो टारगेट भी आपका एक साल तक वैलिडिटी रहेगा, ठीक है।
दैट मीन्स आप GTT order में टारगेट एंड STOPLOSS दोनों ही एक साथ लगा सकते हो। तो अगर आपको जानना है कि Angel One में कैसे आप GTT order लगा सकते हो तो दोस्तों इसके ऊपर भी मैं डिटेल्स वीडियो बनाई हूँ, तो आप इस वीडियो को भी देख सकते हो। तो ये तो अच्छी बात हुआ कि GTT order में क्या बेनिफिट्स है। तो अभी हम प्रॉब्लम की बात करते हैं। मान लो कि अगर आप stop loss order and target order लगाया कि दोनों में से कोई अगर हिट हो जाता है, मान लो कि आपका टारगेट हिट हो गया है, ठीक है, तो ऐसे कंडीशन में आपके पास Angel One से एक मेल एंड मैसेज दोनों ही आएगा, ठीक है। तो उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, आपको TPIN देना पड़ेगा। अगर आप TPIN पहले से रीजनरेट नहीं किया तो आपको उसी टाइम TPIN रीजनरेट करना पड़ेगा एंड उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, TPIN डालने के बाद आपको OTP एंटर करना पड़ेगा। उसके बाद ही आपका जो ये ऑर्डर है, ये ऑर्डर, ठीक है, सेल हो जाएगा, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम अभी इसमें यह है कि उसी टाइम अगर आप कोई काम पे बिजी हो या फिर आप कोई मीटिंग अटेंड कर रहे हो या फिर आप कोई ऑफिस वर्क कर रहे हो तो दोस्तों उस टाइम आप फ़ोन को नहीं देखते हो तो क्या होगा, आप बाद में भी अगर देखोगे तो TPIN एंटर करने से कोई फ़ायदा नहीं, बिकॉज मार्केट एक जगह पे कंटिन्यू नहीं रहता है, मार्केट अप एंड डाउन होता है। तो अभी हम बात करते हैं STOPLOSS. ऐसे कंडीशन में अगर आपका STOPLOSS हिट हो जाता है तो दोस्तों सिमिलर कंडीशन है कि आपके पास TPIN का मैसेज आएगा, आपको TPIN एंटर करना है, उसके बाद आपको OTP एंटर करना है, उसके बाद ही आपका ऑर्डर सेल हो जाएगा। तो ऐसे में आप उसी टाइम फ़ोन को नहीं देखा, टारगेट अगर आपका थोड़ा भी मिले तो कोई प्रॉब्लम नहीं कि आपके अकाउंट से तो पैसे नहीं जा रहा है, लेकिन STOPLOSS अगर हिट हो जाता है और दोस्तों और भी प्राइस और भी नीचे आता है तो दोस्तों आपका जो ये GTT order है ना, STOPLOSS एंड टारगेट दोनों में से अगर कोई हिट हो जाता है उसी टाइम अगर आप TPIN एंटर नहीं कर पाते हो तो दोस्तों आपका GTT order कैंसिल हो जाएगा एंड प्राइस अगर और भी नीचे आते हैं तो आपका बहुत ज़्यादा लॉसेस हो सकता है। तो ये जो आपको TPIN देना पड़ेगा ना, तो दोस्तों इसी प्रॉब्लम से आप निकल सकते हो, ठीक है। तो इसलिए आपको DDPI को एक्टिव करना पड़ेगा। अगर आप DDPI को एक्टिव करते हो तो दोनों में से STOPLOSS या फिर टारगेट दोनों में से कोई अगर हिट हो जाता है तो दोस्तों उसी टाइम जो Angel One के ब्रोकर है आपका जो ये ऑर्डर है ये सेल कर देगा, ठीक है। आपको TPIN कुछ भी जनरेट करना नहीं पड़ेगा, आपके पास मैसेज आएगा कि आपका जो ये ऑर्डर है सेल हो गया है। सो, दोस्तों आई होप कि आपको क्लियर हो गया कि कौन कौन प्रॉब्लम से आपको छुटकारा मिल सकता है। तो फिर से मैं रिपीट करती हूँ, मान लो कि होल्डिंग वाला शेयर को जब भी आप सेल करने जाते हो तो विदाउट TPIN आप सेल कर सकते हो। और दोस्तों GTT order, ठीक है, GTT order में अगर आपका target and STOPLOSS hit हो जाता है तो विदाउट TPIN विदाउट OTP भी आपका ऑर्डर सेल हो जाएगा, ओनली फॉर आपके पास एक मैसेज आएगा। एंड अगर आप STOPLOSS को कंटिन्यू करना चाहते हो, एक ही STOPLOSS लगाते हो, उसी STOPLOSS को अब रखना चाहते हो तो दोस्तों आपको GTT order लगाना पड़ेगा, ठीक। आई होप कि आपको सारे क्लियर हो गया है कि कौन कौन प्रॉब्लम से आप छुटकारा पा सकते हो ओनली फॉर DDPI को एक्टिव करने से।
सो, दोस्तों लेट ना करके चलते हैं अभी हम मोबाइल स्क्रीन पे एंड देखते हैं कि DDPI को कैसे आप एक्टिव कर सकते हो। लेकिन उसके पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में नए हो so please subscribe my channel and hit the bell icon, क्योंकि इस टाइप का इन्फॉर्मेशन वीडियो आपको टाइम पे मिले। और दोस्तों इस वीडियो से अगर आपको हेल्प मिलता है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। इससे मुझे ये पता चलता है कि मेरे वीडियो से आप लोगों को कुछ हेल्प मिल रहा है और मुझे बहुत मोटिवेटेड भी मिलता है कि आगे मैं और भी नॉलेजेबल कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आऊँ। तो चलिए अभी हम मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं।
सो फ्रेंड्स, पहले आपको simply Angel One app open कर लेना है। तो सिंपली हम पहले Angel One ओपन कर लेंगे। तो आप देख सकते हो ये है Angel One के होम पेज। उसके बाद नीचे आप देख सकते हो आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल रहा है। एक तो है वॉच लिस्ट, पोर्टफोलियो, ऑर्डर्स, ठीक है। एंड आप देख सकते हो अकाउंट वाला जो ऑप्शन है तो आपको सिंपली इस अकाउंट वाला ऑप्शन पे चले जाना है, ठीक है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, इस अकाउंट वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये आपका अकाउंट का डिटेल्स आ गया है। एंड आप देख सकते हो आप साइड में आपको ये वाला जो ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है जो कि है एम डी, मतलब मेरा नाम है Munni Das, तो एम मेरा फर्स्ट लेटर एंड मेरा जो सर नाम है दास, तो डी, ठीक है। तो आपका भी ये अकाउंट वाला ऑप्शन पे ये वाला लोगो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको इस लोगो जो ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है, इस लोगो पे आपको क्लिक करना है। तो सिंपली हम इस एम डी वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो आपके पूरे डिटेल्स आपको देखने के लिए मिल जाएगा, आपका mobile number, email, PAN card, जो भी आपने, ठीक है, जो भी आपने अपने अकाउंट के साथ ऐड किया, सारे डिटेल्स आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे आप देख सकते हो आपके सामने ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है व्यू ऑल कैटेगरीज, राइट। तो ये व्यू ऑल कैटेगरीज पे आपको DDPI का एक्टिव देखने के लिए मिलेगा। तो ये जो आप लोगो देख रहे हो तो आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। तो सिंपली हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने ये डिटेल्स आ जाएगा, ठीक है। तो ये ऑल कैटेगरीज पे आपको देखने के लिए मिलता है नॉमिनी। तो अगर आप अपने अकाउंट के साथ कोई भी नॉमिनी ऐड नहीं किया तो इधर से भी आप नॉमिनी ऐड कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद है DDPA स्टेटस, जैसे कि आप देख सकते हो इनएक्टिव है, तो इधर आपको एक्टिव करना पड़ेगा, ओके। एंड नीचे आप देख सकते हो MTF जो कि एक्टिव है, ओके। तो आपको DDPA स्टेटस जो है इसको एक्टिव करने के लिए सिंपली आपको ये जो एरो आइकन देखने के लिए मिला है, सिंपली आपको इस एरो आइकन के ऊपर क्लिक करना है। तो सिंपली हम इस एरो आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे। तो इधर से आप DDPI के टर्म्स एंड कंडीशन भी पढ़ सकते हो। ये वाला जो ऑप्शन है इधर आपको टिक करना है, ठीक है। उसके बाद है activate DDPI to avoid TPIN. अगर आप DDPI को एक्टिव करते हो तो TPIN, ठीक है, TPIN देने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हो demat debit and pledge instruction, that means ये DDPI का फुल फॉर्म है, and simplify stock transfer. And नीचे आप देख सकते हो no hassle to give TPIN every time you sell delivery stock और प्लेस delivery GTT order. जब भी आप GTT order प्लेस करने जाते हो तो दोस्तों तब भी आपको TPIN देने की कोई ज़रूरत नहीं है। एंड जब भी आप अपना डिलीवरी पे कोई शेयर को बाय किया, उसके बाद आप सेल करने जाते हो तो दोस्तों आपको, ठीक है, TPIN देने की कोई ज़रूरत नहीं है, because TPIN के बाद ही आपको फिर से ओटीपी भी एंटर करना पड़ता है, राइट। तो ये दोनों की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, अगर आप इस DDPI को एक्टिव करते हो। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो प्रोसीड टू ई साइन है, राइट। तो ये प्रोसीड टू ई साइन पे आपको क्लिक करना है, लेकिन उसके पहले आप पहले आधार कार्ड को रेडी कीजिए, ठीक है। आपके सामने आधार कार्ड को रखिए क्योंकि इधर आपको आधार कार्ड एंटर करना है। उसके बाद आधार कार्ड के साथ जो फ़ोन नंबर लिंक हुआ है उस फ़ोन नंबर पे आपका ओटीपी आएगा, ठीक है। जब भी आप ओटीपी एंटर करोगे तो दोस्तों ये DDP active हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, सिंपली इस प्रोसीड टू ई साइन के ऊपर क्लिक करेंगे। हम सिंपली इस प्रोसीड टू ई साइन के ऊपर क्लिक करेंगे तो इधर आपको थोड़ा बहुत वेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो तो प्रोसीड टू ई साइन करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हो एंटर योर आधार और वर्चुअल आईडी, ओके। तो इधर आपको अपना आधार नंबर एंटर करना है एंड नीचे आप देख सकते हो सेंड ओटीपी वाला ऑप्शन जो है इधर ग्रीन हो जाएगा। तो आपके नंबर पे, ठीक है, जिस फ़ोन नंबर पे आपने लिंक किया, ठीक है, आधार कार्ड के साथ लिंक है, उसी नंबर पे आपका ओटीपी आएगा, ठीक है। तो चलिए अभी हम इधर आधार नंबर को एंटर करते हैं। सो फ्रेंड्स, हमने इधर आधार नंबर एंटर कर लिया। तो आपको सेंड ओटीपी वाला जो ऑप्शन है इधर आपको क्लिक करना है। तो सिंपली हम सेंड ओटीपी वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके नंबर पे ओटीपी आएगा, ठीक है। तो आपको ओटीपी इधर एंटर करना है, ओके। जल्दी से आपको, आपके पास I think one minute time दिया जाएगा, उस वन मिनट के अंदर आपको ओटीपी इधर एंटर करना है। तो चलिए मेरा ओटीपी आ गया है, तो मैं इधर ओटीपी को एंटर कर लेती हूँ पहले। तो फ्रेंड्स आप नीचे देख सकते हो आपके सामने आ गया है जो वेरीफाई ओटीपी वाला ऑप्शन है। तो सिंपली आपको इस वेरीफाई ओटीपी ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो सिंपली हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों इधर आपको थोड़ा टाइम लगेगा, तो आपका ओटीपी इधर वेरीफाई हो रहा है। तो जैसे कि आप देख सकते हो फाइनली ये रिक्वेस्ट रिसिप्ट हो गया है, आपका DDPI जो है एक्टिव हो गया है। उसके बाद आपके नंबर पे एंड आपके मेल पे मैसेज आएगा। जैसे कि आप देख सकते हो सक्सेसफुली प्लेस्ड हो गया है। हमने जो ये DDPI active कर लिया, ये एक्टिव सक्सेसफुली हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे जो ऑप्शन देखने के लिए मिला ओके वाला ऑप्शन, तो आपको सिंपली इस ओके ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो चलिए अभी हम ओके ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं। फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हो DDP स्टेटस में सबमिटेड दिखा रहा है। तो 24 आवर्स से 48 आवर्स के बीच में इधर आपको एक्टिव देखने के लिए मिल जाएगा, ओके। तो आप अपने व्यू ऑल कैटेगरीज ऑप्शन के ऊपर आके DDP स्टेटस को आप चेक कर सकते हो। तो बहुत सिंपली है, ठीक है, बहुत इजी माध्यम से आप क्या कर सकते हो, अपना DDP स्टेटस को ऑन कर सकते हो, एक्टिव कर सकते हो एंड इसका benifits आप ले सकते हो।
So friends, I hope कि आपको क्लियर हो गया है कि DDPI को कैसे एक्टिव करना है और इस DDPI को एक्टिव करने से हम लोगों को क्या बेनिफिट्स मिल सकता है। सो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक करना एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और कोई भी कंफ्यूजन रहे वीडियो रिलेटेड तो नीचे आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर आप मेरे चैनल में नए हो so please subscribe my channel and hit the bell icon. So मिलता है नेक्स्ट ऐसे कोई लर्निंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day.